प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूबर और नेबर मिस अनाधर अफ़ेट गर्दी को पुरे दुनिया में, इसपेशली मिडली इस्ट और पकस्तान में लेकिन एक बात सुश्मा सुराज की माननी पड़ेगी आईटी के हवाले से वो कहती है कि आईटी सॉफ्टरे में हिंदुस्तान दूसरे नमबर पे है वो ये बात दरुस्त कहती है लेकिन ऐसा क्यों हुआ? ऐसा भी हमने करने दिया उनको कुछ अरसा पहले बिल गेट्स एक सॉफ्टरे की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी और एक सॉफ्टरे हाउस बनाना चाहता था और उसने ये चीज ओपन रखती थी उसके लिए बहुत सी लॉबिज ने कोशिश की हिंदुस्तान लॉबिज ने भी और पाकिस्तान की लॉबिज ने भी पाकिस्तान की लॉबिज में से कुछ लोग जो के बहुत हाईली टेकनोलिजिकल साउंड करते थे उन्होंने बहुत जोर लगाया जोर लगाने के बाद उनको कहा गिया कि एक लेटर लिखे लाइए जो आपकी गवर्मेंट हमसे कहे कि यहाँ पे शूरटी दी जाती है कि यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी वो लेटर एक फॉर्मल लेटर है लेकिन उसकी जमानत की वज़ा से वो बहुत बड़ी युनिवरसिटी वो बहुत बड़ा सौफ्टर हाउस पाकिस्तान में आ सकता था जिससे बहुत सी तालीम बहुत सी आईटी की जॉब्स इंप्लॉइमेंट्स निकल सकती थी वो आता है वो पाकिस्तानी जो वहाँ पे लॉबी में बहुत स्ट्रॉंग होता है जो चाता है कि ये चीज़ पाकिस्तान को मिले दूसरी तरफ हिंदुस्तान की लोबी भी काम कर रही होती है वो पाकिस्तान आता है वो लेटर के लिए दिन राफ चक्र लगाता है प्रैमिर्टर के आफिस के बाहर और उसकी कोई सुनवाई नहीं होती उसके बाद उसे कहा जाता है बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लेकि आया था ये वो पाकिस्तानी था जो तादा था कि वो प्रोजेक्ट जो हिंदोस्तान की लॉबीज कोशिश कर रही है कि उनको मिले आई-टी और सॉफ्टरी की मद में वो पाकिस्तान को मिले वो एक गुमनाम किसम का डिप्लोमेट था वो एक ऐसी लॉबी कर रहा था जिसके लिए उसको कोई स्टेट आफ पाकिस्तान तनखार नहीं दे रही थी उसके लिए वो चक्कर कारता और एसन अकबाल साथ तीसरी बार उसको सुनते हैं और सुनने के बाद उसको कहते हैं कि अगर ये हो कि हम से वो इजाज़त मांगे तो शायद हम कुछ कहें अब उनसे इजाज़त क्यों मांगी जाए उनके लिए बहुत से ममालिक हैं जो इस चीज़ के लिए मौजूद हैं जो चाहते हैं कि ये चीज़ उनके ममालिक में आए उनके मलक में आए ये जॉब्स ये यूनिवरस्टी ये सॉफ्टर हाउसे क्यों बिल गेट्स को जरूरत है कि वो पकिस्तन की भीक मांगे के वो इजाज़त दे ये एक बहुत ही मुजह का खेज मुतालबा था जो एसन अकबाल साब ने किया इसके बाद वो मायूस हो जाता है वो शख्स जो बहुत कोशिश कर रहा होता है कि किसी तरह ये प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट सॉफ्ट्रे का मेगा प्रोजेक्ट पकिस्तान को मिले और वो मायूस होके वापस चला जाता है और फिर दुनिया ने देखा कि आईटी और सौफ़वे इंडिया ने बहुत तरक्की की क्योंकि बिल गेट्स ने वो बड़ी सौफ़वे की यूनिवरस्टी ना सिर्फ ये के हिंदुस्तान को दे दी बलके आठ करोड डॉलर रुपे भी सालाना मद में उस सौफ़वे हाउस और यूनिवरस्टी को वजीफों के तौर पे दिये सिविल इंस्टूशन हो या ये जगा जिसे हम मीडिया की जगा कहते हैं या यहां बैटके हम क्या कर रहे हैं मुलक के लिए क्या कर रहे हैं या सिर्फर सिर्फ अपने दाती मुफाद के लिए हम सोचना चाते हैं जो शबैसे निकबाल साब ने सोचा और ये नहीं सोचा कि करने की ज़रूरत है बहुत से गुंचाइश है जो करनी होगी उन से पूछिए कि उनके पास दो बडी मिनिस्ट्रीज रह चुकी है छार साल तक उनम跟大家 क्या किश्ट है उसके पास की कितना influence डाल रहा है जी हमारे साथ प्रोग्राम में आज मौजूद है मौमद साइद जफर साब एड़ोकेट है हाई कोड की खुशामदीद साथ हमारे साथ चामिल है फौजिया नस्री मौतरमा साबित सफीर हैं डिप्लोमेट हैं खुशामदीद में हम यह जानना चाहते हैं क सिफारतकारी की इंपॉर्टन्स किसी स्टेट के लिए क्या होती है in a very simple word in a very simple way देखे जो आम उसमें जो है diplomatic आप जो भी लिट्रेचर पढ़ेंगे उसमें यह कहा जाता है कि diplomacy is the first line of defense. यानि आप diplomacy के थू जो है अपने interest को protect कर सकते हैं, save guard कर सकते हैं और अपनी options को आप exercise कर सकते हैं बल्के अपने लिए जो space है वो create भी कर सकते हैं. So diplomacy की जो है एहमियत अभी से नहीं शुरू से बहुत पुराने जमाने से इवन अभी सलसलम ने बताये हमें tactics हमें. बिल्कुल नहीं तो जो है diplomacy हमेशा से एहम रही है अभी भी है और इसको जो है किस तरह से present आजकल के हालात में जाहरे के challenges बहुत जयाद है और वो challenges के बारे म स्पेस क्रियेट करेंगे डिप्लमाटिक फील में फिर्स लाइन अफ डिफेंस में हमने आज तक कितना अपने आपको डिफेंड कर लिया बहुत एहम मोकों की बात कर रहे हैं देखी प्यालिया मैं हिस्ट्री में नहीं जाना चाहती क्योंकि अगर हिस्टोरिकली आप देख पाकिसान के इंटरेस्ट को बलकि इसके साथ उन्होंने इंटरनेशनल पीस और सिक्यूरिटी के इश्यूस में भी बहुत एक लीडिंग और एहम किरदार अपा किये आज कहां पर कितना अगर आज अगर आप बिल्कुल इमिजेट उस पर देखेंगे तो आप देखी के और hadQLो मरी ऑनोदी साहब उन्होंने दिये दिये। संनिय के इंडिया बहुत अग्सो that is explained in Switzerland. में जो कसा हुआ उसमें भी आप देखिए कि अब एक एक्जिविशन अरेंज होने जा रही है जिसमें के जो कश्मीर में हुमन राइट्स वाइलेशन होई है उसको हाइलाइट किया जाएगा उसमें हमारे जो है फॉरंड मिनिस्टर उनकी स्टेटमेंट्स पिछले दिनों हम पिछले जो हमें ने सुनी ट्रॉम्प अगर कहता है अमेरिकन अगर लॉबी कहती है अमेरिकन स्टेब्डिश्मेंट कहती है कि दूम हो तो हमें बात समझ आती है कि उनको इसके लावा कुछ और कहना आता नहीं है लेकिन हमारा ही फॉरंड मिनिस्टर फर्स लैन अफ डिसे इनरेट हो गया है पाकिस्तान में क्या कहा क्या नहीं का और हमें देखना चाहिए कि उसका परस्पेक्टिव क्या था ट्रॉम्प की भी जो स्टेटमेंट्स हैं उसमें को तबदिली खास तो नहीं आई है वह वही चीज़ कह रहे है जो कि बुछ भी कह रहे है तो अबामा रोल प्ले कर रह रहा है उसको हमने हाइलाइट किया उसको जागर किया यह बताया है कि आपकी यह सारी स्टेटमेंट्स तो हैं मगर इस पे आपको इस जाविये से देखना पड़ेगा के टीटीपी और अच्टेटर अच्टेर अच्टेर उनको कहां से सपोर्ट मिल रहे है तो ये कहां से सपोर्ट मिल रही है ये चीज़ हमारे डिप्लोमेट्स, इन्वाइस, फॉरन मनिस्टर ये तमाम जीज़ें इन लोगों को आगे जाके हाईलाइट करने चाहिए बहुत सारे फॉरम्स पे, इंटरनेशनल फॉरम्स पे, नेशनल फॉरम्स पे, रिजिनल फॉरम रहे हैं देखिये जब आप इंफॉरमेशन शेयर करते हैं तो ये मिशन के साथ कितनी शेयर हुई है, डोसियर्स पहले एगलानी साथ ने इजिप्ट गये उसमें प्रिजेंट किये थे, तो देखें ने पॉलिसी है आप इसको कितना उजागर करना चाहते हैं नहीं करना चा तो ठीक है यह पॉलसी डिसीजिन एक घार लेवल पर ली जाती है अच्छा यह परस्पैक्टिफ जिस परस्पैक्टिफ में अफवाज आसिप ने कही वह परस्पैक्टिफ भी और भी जो परस्पैक्टीफ वनने बियान की है फर्स लाइन अप डिफेंस पे होकर वह हम दिख खाएंगे ताकि ऐसा ने लगे कि शाद हम खुद से कुछ किह रहें